जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel GK Ram Bagri पर। देखिए, पिछली क्लास में हमने जो है REET प्री का सिलेबस डिस्कस किया था। कौन सा था? REET प्री। आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है REET मेंस का जो सिलेबस है उसको, ठीक है। तो देख लेते हैं, फिर उसके बाद में जो है आपकी प्रॉपर क्लासें बढ़िया शानदार तरीके से जो है मैंने पीडीएफ डिजाइन कर रखी है। देखेंगे ज्योग्राफी को बहुत पहले शुरुआत उसी की करेंगे। देखिए, ये 2022 को जो है जारी किया गया था, ठीक है। तो देख लेते हैं, ये राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर, जो प्राथमिक और उच्च प्राथमिक यानी थर्ड ग्रेड के लिए है, वो सिलेबस कौन कौन सा है उसमें देखिए 300 अंक की परीक्षा, मतलब वहाँ 150 नंबर थे, यहाँ कितने हो गए 300। और एक प्रश्न पत्र वही ढाई घंटे का टाइम है, 150 प्रश्न आएंगे बहुविकल्प। लेकिन इसमें एक चीज़ है, इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी और कितनी, 1/3 भाग। ये ध्यान रखने वाली चीज़ है भाई, ध्यान रखना इसमें मुख्यतः। वहाँ प्री में कितना है, प्री में 150 क्वेश्चन 150 नंबर के होते हैं, और यहाँ पे कितने हैं, 150 क्वेश्चन है, लेकिन कितने मार्क्स के, 300 नंबर के, और यहाँ 1/3 नेगेटिव मार्किंग भी है, ठीक है। वहाँ नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं थी, ठीक है। तो पहले जो हम देखते हैं वो देख लेते हैं, पहले का जो सिलेबस है वो कि राजस्थान की ज्योग्राफी, ऐतिहासिक और सांस्कृतिक ज्ञान। देखिए, अब इसमें जो मामला है वो ध्यान रखने वाली बात है कि 100 अंक यहाँ दे रखी है राजस्थान जीके, ये आ गया सारा राजस्थान का भूगोल, ऐतिहासिक, सांस्कृतिक ज्ञान और एक ये राजस्थानी भाषा। तो पहले भूगोल देख लेते हैं। भूगोल में क्या, भौगोलिक स्वरूप, मानसून तंत्र, जलवायु, झीलें, नदियां, बांध, फिर राजस्थान की वन संपदा, वन्य जीव जंतु, जीव संरक्षण और अभ्यारण्य, मृदा और मृदा का संरक्षण किस प्रकार करना है, वो सारी चीज़ें, राजस्थान की प्रमुख फसलें, जनसंख्या का टॉपिक है, इसमें घनत्व, साक्षरता और लिंगानुपात है भाई। राजस्थान की जनजातियां, जनजातीय क्षेत्र, धात्विक और अधात्विक खनिज और ऊर्जा संसाधन का टॉपिक भी इसी में शामिल है, ठीक है। और पर्यटन स्थल में पर्यटन स्थल सारी चीज़ें आ जाएंगी और यातायात के साधन। तो ये तो जो पार्ट है वो हो गया किसका, राजस्थान ज्योग्राफी का। अब उसके बाद में इतिहास और कला संस्कृति दोनों इसी में शामिल है। तो इसमें ध्यान रखने वाली बात है कि सभ्यताएं दे रखी है, प्राचीन सभ्यताएँ, सभ्यताओं में कालीबंगा, आहड़, गणेश्वर, बालाथल, बैराट, ये मुख्य मुख्य हैं। कालीबंगा, आहड़, गणेश्वर, बालाथल, बैराट इत्यादि। इसके अलावा भी जो और मुख्य सभ्यताएँ वो चीज़ें हैं। राजस्थान की ऐतिहासिक घटनाएँ, राजवंश और इनकी प्रशासनिक और राजस्व व्यवस्था। देखिए समझने वाली बात है कि बच्चे ज़्यादातर राजवंशों पे ध्यान देते हैं, लेकिन ये सिर्फ यहाँ एक टॉपिक के रूप में दे रखा है, ध्यान रखना। राजवंश, उनकी प्रशासनिक और राजस्व व्यवस्था। इसके अलावा सभ्यताएँ और भी सारी चीज़ें हैं। राजवंश को गौर करके पढ़ने का जो मेन मुख्य कारण है उसका ये है कि बिना जब तक राजवंश अच्छे से नहीं पढ़ेंगे तो जो संस्कृति की और टॉपिक हैं जैसे कि ये स्थापत्य कला, इसमें किले और स्मारक हैं, तो जब तक हम राजस्थान का इतिहास अच्छे से नहीं पढ़ लेते तब तक जो संस्कृति है अपनी कला संस्कृति उसके बारे में समझना थोड़ा कठिन होता है, इसलिए पहले इसको पढ़ना जरूरी है। एक सीरियल से चलना होता है, मतलब क्रम से, कि पहले प्राचीन सभ्यताएँ, फिर जनपद व्यवस्था, फिर जनपद व्यवस्था के बाद में जो राजपूत काल है वो, फिर जो अपने राजवंश हैं उनके घटनाक्रम, फिर उसके बाद में उनकी प्रशासनिक राजस्व व्यवस्था। इस प्रकार से हम जब पढ़ेंगे तो वो देख लेंगे। संस्कृति में मेले त्योहार दे रखे, लोक कला, लोक कला में लोक संगीत, लोक नाट्य और लोक नृत्य, ये ध्यान रखना। राजस्थान की सांस्कृतिक परंपरा और विरासत, ये सारी चीज़ें आई जाएगी इसमें। फिर धार्मिक आंदोलन है जिनमें प्रमुख संत और लोक देवता है। भाई देखो लोक देवता हैं तो लोक देवियाँ भी आएंगी, यह पक्की बात है, क्योंकि सांस्कृतिक परंपरा में ये प्रमुख संत दे रखे हैं। तो प्रमुख संतों में जैसे कुछ महिलाएं भी थी और कुछ आदमी भी थे, तो वो ध्यान रखना। महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्थल जो इतिहास से संबंधित हैं मुख्य वो ये देखिए प्रमुख व्यक्तित्व। अब व्यक्तित्व में सिर्फ केवल यूँ नहीं है कि जो मेल हैं वही आएंगे या फीमेल नहीं आएंगे, तो वो चीज़ ध्यान रखनी है। प्रमुख व्यक्तित्व में सभी आ जाते हैं। राजस्थान के वस्त्र और आभूषण, जो यहाँ की वेशभूषा है उसमें वस्त्र, पहनावा और आभूषण आ गए। राजस्थान की चित्रकला और हस्तशिल्प ये आ गया। अठारह सौ सत्तावन क्रांति और क्रांति में राजस्थान का योगदान क्या रहा, वो राजस्थान में जनजातीय आंदोलन कैसे हुए, किसान आंदोलन, फिर उसके बाद में प्रजामंडल और एकीकरण। मतलब सीधी सी बात यूँ है कि जो राजस्थान का इतिहास है उसमें सभ्यताएं हैं और राजवंश, उनकी प्रशासनिक राजस्व व्यवस्था, फिर उसके बाद में धार्मिक आंदोलन, संत संप्रदाय हो गए और लोक देवता हो गए, ऐतिहासिक स्थल, व्यक्तित्व हो गए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, जनजातीय आंदोलन, किसान आंदोलन, प्रजामंडल और एकीकरण। ये राजस्थान के हिस्ट्री के टॉपिक हैं। और जो बाकी बचे हैं ये सब किसके हैं, ज्योग्राफी इसके आर्ट एंड कल्चर के, सॉरी, ठीक है। चलते हैं आगे। और इसमें एक पार्ट दे रखा है राजस्थानी भाषा, तो राजस्थानी भाषा में भी क्षेत्रीय बोलियां और प्रमुख राजस्थानी कृतियाँ, साहित्यकार, संत साहित्य, देखिए लोक साहित्य और संत साहित्य दोनों ही है, ये ध्यान रखना। पिछली बार जब REET हुई थी तो उसमें राजस्थानी भाषा में जो क्वेश्चन पूछे थे ना, बहुत ही स्टैंडर्ड लेवल के पूछे थे, मतलब बड़े शानदार तरीके से। अब देखिए सौ नंबर की जीके वहाँ हो गई, मतलब सौ नंबर का पार्ट तो ऊपर वाला, और देखिए सौ नंबर में फिर वापस ये दे रखा अस्सी नंबर में, सौ नंबर तो ऊपर का हो गया और अस्सी नंबर ये दे रखे हैं ये, यानी कि एक सौ अस्सी नंबर का है टोटल पार्ट। राजस्थान जो जीके है ये अस्सी नंबर यहाँ दे रखे हैं, तो टोटल कितने हो गए, ये हो गए वन एट्टी। तो देखिए राजस्थान जीके का इतना बड़ा पार्ट है। अब देखिए इसमें क्या क्या दे रखा है, इसमें राजस्थान का सामान्य ज्ञान, शैक्षिक परिदृश्य, ये साइकोलॉजी का पार्ट है। एक आरटी दे रखा है, निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम, और एक करंट अफेयर्स। तो इसमें दो टॉपिक, शैक्षिक परिदृश्य और आरटीई, ये दोनों किसके हैं, साइकोलॉजी के टॉपिक हैं, ये इनको ध्यान रखना भाई। एक तो ये आरटीई और एक शैक्षिक परिदृश्य। राजस्थान का जो मतलब जनरल नॉलेज है उसमें प्रतीक चिन्ह वैसे भी हमें पढ़ने होते हैं कि राजस्थान में के कौन से राज्य प्रतीक हैं, वो सारी चीज़ें। राजस्थान सरकार की जो फ्लैगशिप योजनाएं हैं वो इनकी एक पीडीएफ आती है जिसमें सारी जो फ्लैगशिप योजनाएं होती है वो डिटेल के साथ आती है, वो हम समझ लेंगे जब पढ़ेंगे तब। प्रमुख अनुसंधान केंद्र जो रिसर्च सेंटर होते हैं राजस्थान में मुख्य मुख्य, वो धार्मिक स्थल। अब देखिए वहाँ उन्होंने सिर्फ लोक देवता लिख रखा है और यहाँ लिख रखा है धार्मिक स्थल। तो धार्मिक स्थल सिर्फ केवल ये तो है ही नहीं कि वो लोक देवताओं की, धार्मिक स्थल लोक देवियों के भी है। इसलिए मैंने कहा था कि उसमें जो है पर्टिकुलर नहीं दे रखा कि लोक देवियाँ हैं, लेकिन लोक देवियाँ शामिल हैं इसमें। नहीं तो क्या है, बच्चे सोच लेते हैं जब सिलेबस निकलवाते हैं, पूछते भी हैं बहुत से कि सर इसमें तो दे नहीं रखा ना कि लोक देवियाँ तो है नहीं, सिर्फ लोक देवता ही हैं। तो ऐसा नहीं है, धार्मिक स्थल में सभी आ जाएंगे, लोक देवियाँ भी हैं, लोक देवता भी हैं। अब वो इसके अलावा यूँ नहीं कि सिर्फ हिंदू ही हैं, मुस्लिम जो संप्रदाय है या सिख संप्रदाय है तो उनके भी जितने स्थल हैं वो सारी चीज़ें आ जाएंगी। प्रमुख खिलाड़ी, ये ध्यान रखना भाई राजस्थान के स्पेशल तौर पे कि कौन कौन से प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं, वो प्रसिद्ध नगर और स्थल कौन कौन से हैं। ये उद्योग दो बार आ गया, उद्योग वहाँ ज्योग्राफी में भी दे रखा है और यहाँ भी दे रखा है। एक राजस्थान की पॉलिटिकल दे रखी है, राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था किस प्रकार से, और एक जन कल्याणकारी योजना है। देखिए ये फ्लैगशिप योजनाएं और जन कल्याणकारी योजनाएं ये राजस्थान सरकार की सुजस में भी आती हैं उस प्रकार से, या जो कौन सी चल रही है अभी लेटेस्ट वो, तो ये थोड़ी सी ध्यान रखनी है। पिछली बार भी यहाँ से बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन उठाए थे उसने, खास तौर पे करंट अफेयर्स में। शैक्षिक परिदृश्य, अब शैक्षिक परिदृश्य में देखिए अब ये टॉपिक वैसे तो अपर लेवल के लिए था, पर यहाँ पे इसको जो है साइकोलॉजी में शामिल कर दिया। मतलब शिक्षण अधिगम में जो नवाचार कौन कौन सी हुई वो एक स्टेट और सेंट्रल की जो विद्यार्थियों के संबंध में कल्याणकारी योजनाएँ, मतलब जो बच्चों को दी जाती है, पुरस्कार दिए जाते हैं, उनके बारे में एक जो एसएमसी होती है, विद्यालय प्रबंधन किस प्रकार से किया जाता है, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी उसके बारे में और उसकी समितियाँ, तो मतलब स्कूल मैनेजमेंट कैसे करना है उसमें बनती है जो वार्षिक योजना, फिर मासिक योजना, दैनिक योजना, तो वो किस प्रकार से होती है और उसी में जो है समितियाँ किस प्रकार से गठित होती है, कौन-कौन सदस्य होता है, कब उनकी मीटिंग्स होती है, वो सारी चीज़ें। अब देखिए ये आरटी दे रखा है, एक तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020, ये जो अभी लागू हुई है N P E two thousand twenty, twenty twenty वो वाली, तो ये स्पेशल तौर पे राजस्थान के परिप्रेक्ष्य में, और आर टी ई अपना अधिनियम है, ये अधिनियम 2009, ध्यान रखना। तो इसके प्रावधान क्या क्या हैं, किस प्रकार से इसका क्रियान्वयन किया गया है और उसके नियम कौन-कौन से हैं। फिर जो आरटी के थ्रू अपने प्राइवेट स्कूल्स होते हैं उनमें जो बच्चों को प्रवेश दिया जाता है निःशुल्क, वो किस प्रकार से दिया जाता है, वो ध्यान रखना। एक करंट अफेयर्स में राजस्थान की सारी घटनाएं आ जाएंगी, एक नई विकास योजनाएं और उनकी क्रियान्विति कौन सी है, और करंट अफेयर्स का विषय है सही, तो ये ध्यान रखना। ये 80 नंबर है और 100 नंबर वो, तो 180 नंबर के तो अपनी क्या हो गई जीके, जीके जिसमें साइकोलॉजी के दो टॉपिक। देखिए अब मैंने एक चीज़ और बताई थी कि जो ये आरटीई हम पढ़ते हैं, आरटीई, ये वहाँ पे साइकोलॉजी का पार्ट था, आरटीई 2009, ये साइकोलॉजी का पार्ट था, ये प्री में भी है और मेंस में भी है, ठीक है। और इसमें एक जो टॉपिक जुड़ा है वो है शैक्षिक परिदृश्य से, ये ध्यान रखना। अब चलते हैं आगे, तो इसमें देख लेते हैं जो विद्यालय विषय आता है हिंदी। अब देखिए मैंने कहा था वहाँ पे जो चीज़ें थी प्री में, वो मतलब प्रत्येक सब्जेक्ट, जैसे कि हिंदी था अपना, हिंदी है ना, मैं बता देता हूँ वहाँ हिंदी कितनी थी, 30 नंबर की। अब देखिए यहाँ 10 नंबर है, मतलब ये तो है प्री, प्री की बता रहा हूँ मैंने, तो आप ही सोच लो सर मेंस में 30 नंबर कहाँ से आ गए। देखिए यहाँ दे रखा है 10 नंबर, ठीक है, तो 10 नंबर तो ये सब्जेक्ट है, इसमें जो शिक्षण विधियाँ हैं वो 8 नंबर की है, तो 18 नंबर हो गए, कितने हो गए 18। यानी कि इस प्रकार से जो टोटल है वो अपने जो पांचों सब्जेक्ट है जो वहाँ प्री में 150 नंबर मतलब अलग अलग थे, उनमें शिक्षण विधियाँ भी शामिल थी, तो अपने यहाँ पे उनका वेटेज थोड़ा कम कर दिया गया है, ध्यान रखना भाई। 10 क्वेश्चन 10 नंबर के मतलब कितना हो गया, 5 प्रश्न आएंगे, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये चीज़ें हैं, ये स्पेशल ध्यान रखना कि 10 नंबर की सब्जेक्ट है, जिसमें संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, संधि, समास, शब्द रूपांतरण और शब्द शुद्धि, मुहावरे, लोकोक्तियाँ। देखिए अगर आप जो मेंस की तैयारी करने वाले जितने भी बच्चे हैं जिनका प्री क्लियर हो चुका है, तो एक बार सिलेबस को निकाल लें और जो टॉपिक है सब्जेक्ट में जो जिस तरीके से दे रखे हैं उनको विशेष तौर पे ध्यान रखिए कि किस सब्जेक्ट में अपने कौन से टॉपिक हैं, एक्स्ट्रा ज़्यादा नहीं पढ़ना, जो दे रखा है उसी में से क्वेश्चन आते हैं। फिर दस नंबर की सेम अंग्रेजी, इसमें article, tense, voice, narration, idioms, proverbs, phrasal verbs, one word substitution, ये चीज़ें इंग्लिश के लिए। तो इंग्लिश वाले ध्यान रखना भाई कौन कौन सी चीज़ें अपने तीन और तीन छः सात आठ टॉपिक हैं। बाकी शिक्षण विधियाँ तो पढ़नी ही पड़ेगी, उसमें सारी चीज़ें। गणित भी यहाँ पे अपने दस नंबर की है, देखो दस नंबर की, मतलब पाँच प्रश्न आते आते हैं। और इसमें वो जो प्री का सिलेबस है गणित का पूरा का पूरा सेम है, मतलब आपने अगर वहाँ प्री में पढ़ा है गणित को पढ़ा है अच्छे से, और विशेष तौर पर ध्यान रखना अगर आपने दसवीं तक की गणित अच्छे से पढ़ ली है, नाइन्थ और टेंथ की दसवीं की गणित अगर अच्छे से पढ़ी है तो आपके बेसिक सारी चीज़ें कंप्लीट हो जाएंगी। इन चीज़ों को छोड़ इनके लिए थोड़ा सा अलग पढ़ना पड़ेगा, प्रतिशत लाभ हानि, सरल ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज, ठीक है, बाकी सारी चीज़ें वही हैं। तो ये ध्यान रखना भाई, प्री के लिए भी आप गणित पढ़ रहे हो तो वहीं से भी हो जाएगा, और बाकी अगर मेंस में पढ़ोगे तो मेंस में तो काम आएगी सही। मैंने कहा था वहाँ से कि कुछ चीज़ें सेम है। अब देखिए विज्ञान जो साइंस है, ये वहाँ पर्यावरण का पार्ट था, अपने यहाँ पे इसमें क्या है थोड़ा सा स्पेशली दे रखा है उन्होंने कि मैं एक बार गणित बता देता हूँ। गणित में नहीं देखा गया, ये <clears throat> पूर्ण संख्याएं, भाज्य अभाज्य संख्या, जो मूल संख्या है, जोड़ घटाव गुणा भाग, भिन्न सारी आ गई, दशमलव संख्या, अभाज्य गुणनखंड, एलसीएम एचसीएफ, अपने परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस और इंटरेस्ट जो सिंपल इंटरेस्ट है, और एक चीज़ है चक्रवृद्धि ब्याज। देखिए ध्यान रखना चक्रवृद्धि ब्याज स्पेशल है, इसमें थोड़ा सा यूनिक है क्योंकि <clears throat> बहुत सी जगह सरल ब्याज दे रखा है, ठीक है, तो ध्यान रखना। सामान्य विज्ञान में अम्ल क्षार लवण जो दसवीं में हम पढ़ते थे वो, तत्व यौगिक मिश्रण, भौतिक रासायनिक परिवर्तन, ये टेंथ की बुक के मतलब सारे जो हैं वो वहाँ से है। फिर बल और गति के नियम, प्रकाश पढ़ते आए हैं इसे, कोशिका की संरचना, जीवों में श्वसन कैसे होता है, उनका परिवहन और जनन, ये टॉपिक हैं आपके दस नंबर के। क्वेश्चन आने पाँच और ये चीज़ें दे रखी है। दस अंक का सेम एसएसटी में है, राजस्थान का एक परिचय, ये अपन वहाँ जीके पढ़ते हैं तो वहाँ आ जाएगा। राजस्थान की अर्थव्यवस्था ये भी वहाँ आ जाएगी राजस्थान जीके में। राजस्थान में कृषि ये भी वहाँ आ जाएगी। एक लोक प्रशासन और संविधान निर्माण वाला जो टॉपिक है थोड़ा सा यूनिक है, मतलब थोड़ा सा अलग है, तो इसको स्पेशल देखना है। मैं इसके लिए एक तो मैंने छठी सातवीं आठवीं के शॉर्ट नोट्स बनाए थे, उसमें स्पेशल दे रखा है राजस्थान का संविधान निर्माण में क्या क्या योगदान, मतलब राजस्थान से कौन कौन से व्यक्ति हैं जिन्होंने संविधान निर्माण में अपनी भूमिका निभाई थी, तो हम देख लेंगे। बाकी एक अपना मुगल साम्राज्य है, पृथ्वी के प्रमुख स्थल स्वरूप जैसे पहाड़ नदियाँ वो होती है, भारत की वनस्पति वन्यजीव और संरक्षण, भारतीय संविधान, ये स्पेशल है, ठीक है। तो तीन चार टॉपिक हैं, थोड़े से यूनिक है, इनको ध्यान रखना अलग से हैं। बाकी तो राजस्थान जीके में आ जाएंगे, अगर अपन राजस्थान जीके पढ़ते हैं तो वहाँ से आ जाएंगे। अब देखिए मैंने कहा था सब्जेक्ट दस नंबर का, और जो शैक्षणिक रीति विज्ञान, इसका मतलब क्या है, जो हम पढ़ाते हैं शिक्षण विधियाँ। अब देखिए हर एक सब्जेक्ट में ये आठ नंबर, मैंने कहा था वहाँ हिंदी दस नंबर की ग्रामर है और आठ नंबर की, यानी कि टोटल यहाँ कितने हो गए, दस तो वो और आठ ये, तो टोटल कितने हुए अट्ठारह, और सब्जेक्ट कितने हैं टोटल पाँच, तो टोटल जो है अपने नब्बे नंबर का टारगेट होता है शिक्षण विद्या मिला के सब्जेक्ट का, ठीक है। तो ध्यान रखना भाई। तो शिक्षण विधियों में क्या क्या है वो सारी चीज़ें मैंने हम जो हमने पिछली क्लास में डिस्कस करी थी प्री में, प्री में अगर अपने आपने शिक्षण विद्या अच्छे से पढ़ी है तो वो सारी चीज़ें यहाँ काम आ जाएगी। वही शिक्षण विधियाँ, भाषाई कौशल, सुनना बोलना पढ़ना लिखना, उनका विकास कैसे होता है, शिक्षण के उपागम कौन कौन से हैं, चुनौतियाँ क्या क्या आती है पढ़ाने में, हम जो टी एल एम यूज करते हैं वो किस प्रकार से उपयोग होती है और कौन कौन सी होती है, किसे यूज लेनी है, वो मूल्यांकन की विधियाँ, ये निदानात्मक और उपचारात्मक शिक्षण, ये चीज़ें हैं भाई, ध्यान रखना। तो सेम चीज़ वही teaching English, principle of teaching English, ये अंग्रेजी है, इसमें भी आठ नंबर की है। कम्युनिकेटिव इंग्लिश लैंग्वेज टीचिंग, वो मेथड, डिफ़िकल्टीज, क्या क्या परेशानी आती है वो एक इसमें एक चीज़ और ध्यान रखना है, मल्टीलिंगुअलिज्म का जो रोल है वो कैसे है। जैसे कि मान लो आप राजस्थान के ग्रामीण अंचल के बच्चों को पढ़ा रहे हो इंग्लिश, और अगर आपने वहाँ उसकी जो नेटिव लैंग्वेज है, मातृभाषा, अगर उसका यूज नहीं किया तो बच्चों को क्या है अंग्रेजी समझने में बहुत परेशानी होती है। तो ये चीज़ यहाँ ध्यान रखनी है कि जो अपन मल्टीलिंगुअलिज्म का मतलब यूँ है कि एक से अधिक भाषाओं का यूज करके समझाते हैं तो उसकी उसकी भूमिका क्या है, वो चीज़ है। फिर इवेल्यूशन, वही जो अपने सीसी ही है, कंटिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्यूशन और रिमेडियल टीचिंग, जिसको हम बोलते हैं उपचारात्मक या निदानात्मक, दोनों सेम सी चीज़ें होती है। एक में तो समस्या का पता पता लगाया जाता है, निदान, फिर उसका उपचार किया जाता है, मतलब उस समस्या को ख़त्म किया जाता है। जैसे मान लो बच्चे को समझने में परेशानी आ रही है तो वो परेशानी का कारण क्या है पहले वो पता लगाना, फिर उसका उपचार करना, मतलब तो कि कौन कौन से अप्रोच से हम यूज कर सकते हैं उसमें। शिक्षण विधियां हैं गणित की, गणित के उपागम, गणित की चुनौतियां, जैसे आज भी गणित में बच्चों को बहुत डर लगता है वो चीज़ें, तो आसान बनाने के लिए टीएलएम क्या है, उसके उपयोग, मूल्यांकन, निदानात्मक उपचारात्मक शिक्षण। सेम विज्ञान में भी वही है, मतलब टॉपिक सेम से है, बस सब्जेक्ट बदल गया, उसका संदर्भ आपको गणित है तो गणित के संदर्भ में लेना है, विज्ञान है तो विज्ञान के संदर्भ में लेना है, और सामाजिक है तो सामान्य ज्ञान मतलब समाज के संदर्भ में लेना है, वो चीज़ ये ध्यान रखनी है ये।
बाकी शिक्षण विधियाँ उनकी संकल्पना, प्रकृति, जो सहायक सामग्री है वो, फिर प्रोजेक्ट कार्य और मूल्यांकन, निदानात्मक, उपचारात्मक शिक्षण, मतलब संदर्भ बदलेगा सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, बाकी चीज़ें वही हैं। विधियाँ अलग अलग हो सकती है। गणित में किसी सवाल को समझाने के लिए संश्लेषण काम आ जाती है, किसी को टुकड़ों में बांटते हैं तो विश्लेषण काम आ जाती है, किसी में नियम पहले बताए जाते हैं तो वो नियमन हो जाती है, निगमन, और किसी में जो है नियम को उदाहरणों के माध्यम से लाना पड़ता है, मतलब निकालना पड़ता है तो वो आगमन हो जाती है। तो वो चीज़ डिपेंड करती है आपके जो टॉपिक है उसके आधार पे। अब देखिए इसमें एक जो बेसिक चीज़ है वो ध्यान रखने वाली बात है, जो साइकोलॉजी है, बीस नंबर यहाँ दे रखे हैं। देखिए जो अपना अस्सी नंबर वाला पार्ट था उसमें इसके दो टॉपिक दे दिए। अब यहाँ बीस नंबर की, वहाँ फर्स्ट लेवल जिसको हम कहते हैं प्री में अपने तीस नंबर की थी साइकोलॉजी, यहाँ बीस नंबर की है, ये ध्यान रखना। देखिए तो डिस्कस करेंगे भी साइकोलॉजी के बारे में। देखिए जो अपनी साइकोलॉजी है, मनोविज्ञान, उसमें जो टॉपिक है साइ जो शैक्षिक मनोविज्ञान है। देखिए इसमें भी दो चीज़ें हैं, एक तो शैक्षिक मनोविज्ञान होती है, बाल मनोविज्ञान, मतलब शिक्षा के क्षेत्र में फर्स्ट में जो बच्चा जाता है तो उसको उसकी साइकोलॉजी किस प्रकार होती है उसको समझना एक टीचर के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। अगर आपका ये पार्ट कमज़ोर है तो आपको बहुत सारी जो समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए पहले साइकोलॉजी को अच्छे से पढ़ लेना चाहिए, समझने में अपने दैनिक जीवन में भी काम आती है। इसके अर्थ, क्षेत्र और कार्य। फिर बाल विकास है तो बाल विकास का अर्थ क्या है, बाल विकास के सिद्धांत कौन-कौन से हैं और विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। तो मतलब जो कौन-कौन से फैक्टर होते हैं जो बच्चे के डेवलपमेंट में, उसकी लर्निंग में जो है अपनी जो है इम्पोर्टेंट भूमिका जिसको हम कहते हैं वो अदा करते हैं। ये चीज़ अपने दैनिक जीवन में भी काम आती है। हम अपने आसपास अपने परिवार में अगर किसी बच्चे को देख रहे हैं उसकी लर्निंग प्रोसेस कैसी है, अगर आप हमें याद है कि साइकोलॉजी के अनुसार कौन सी चीज़ें कब लागू करनी है तो हम उसमें जो है अपना योगदान दे सकते हैं। ठीक है। फिर उसके बाद में वंशानुक्रम और वातावरण का किस प्रकार से प्रभाव पड़ता है वो सारी चीज़ें देखा होगा आपने कि एक बच्चे को एक ऐसा मतलब इन्वायरमेंट मिलता है कि उसके आसपास घर के सदस्य जितने हैं वो वेल एजुकेटेड हैं, अच्छे से पढ़े लिखे हैं, तो उसी के जो हैं उसका प्रभाव उसको पड़ पड़ेगा। और एक जो नॉर्मल किसान का बेटा है और वो पहली बार शिक्षा ग्रहण करने के लिए जा रहा है तो उसके घर का वातावरण और उसके विकास में जो है बहुत अपनी भूमिका है वो अदा करता है। फिर व्यक्तित्व, पर्सनैलिटी, उसकी संकल्पना कौन कौन सी होती है, उसके प्रकार और उसमें भी प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, व्यक्तित्व मापन की विधियाँ, ये हम वहाँ देखेंगे। फिर बुद्धि, बुद्धि की संकल्पना कैसी है, बुद्धि के सिद्धांत कौन कौन से हैं, बुद्धि का मापन कैसे किया जाता है, ये चीज़ें हो गई। फिर अधिगम मतलब लर्निंग कैसे होती है, उसका अर्थ, उसको कौन कौन से कारक जो है प्रभावित करते हैं, अधिगम के सिद्धांत कौन से हैं, अधिगम की विभिन्न प्रक्रियाएं, और एक पिछड़े, विमंदित, प्रतिभाशाली, सृजनशील, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे, ये चीज़ मैंने वहाँ भी बताई थी क्योंकि साइकोलॉजी का सारा मैटर सेम है प्री में और मेंस में, इसलिए आप इसको एक बार पढ़ लो अच्छे से, आपकी प्री में भी काम आ जाएगा और मेंस में भी काम आ जाएगा। अधिगम में आने वाली कठिनाइयाँ कौन कौन सी, वो एक टॉपिक अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है लर्निंग में, मोटिवेशन जिसको हम बोलते हैं, और इसका अधिगम में प्रभाव ये देखना है। फिर एडजस्टमेंट होता है, समायोजन, इसकी अलग-अलग विधियाँ हैं, संकल्पनाएं, तरीके हैं, और इसमें अपने जो टीचर होते हैं उसका क्या रोल है, वो चीज़ देख ली है। तो देखिए बीस नंबर की साइकोलॉजी होगी, दस नंबर की जो दे रखी है IT दे रखी है, मतलब सूचना तकनीकी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इसके आधार, इसके जो टूल्स हैं वो कौन-कौन से हैं, इसके यूज कौन-कौन से हैं, और इसके जो समाज पर इम्पेक्ट हैं वो कौन-कौन से हैं, मतलब ये समाज पर क्या प्रभाव डालते हैं। जैसे भी आप देख रहे हो कि जो सूचना प्रौद्योगिकी है उसका कितना बड़ा प्रभाव है अपने समाज में। चीज़ें डिजिटल हो रही है तो पहले से कुछ चीज़ों में समझना आसान भी हो गया, फ़ायदे हुए हैं तो कुछ ज़्यादा नुकसान भी है। जैसे बच्चे ज़्यादातर रील स्वाइप कर रहे हैं, बच्चे खाना पीना छोड़ करके मोबाइलों पे लगे हुए हैं, तो कुछ दुष्प्रभाव भी है, थोड़ा सा रेडिएशन का फ़र्क भी है। और वैसे चीज़ें आसान हुई है, उसके साथ साथ हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, तो वो चीज़ हमको यहाँ देखनी है। दस नंबर के पाँच प्रश्न आने सूचना तकनीकी के। तो ये जो सिलेबस है हमने पूरा डिस्कस कर लिया है। इसके बाद में जो शुरू करेंगे, देखिए पहले जो अपनी जियोग्राफी है उसके जो मुख्य मुख्य टॉपिक हैं वो देख लेंगे। इसमें क्या है, फैक्ट होते हैं सीधे सीधे से, वो आपको सिर्फ रटने हैं, उनका कोई सॉल्यूशन नहीं। हाँ, जहाँ चीज़ें समझानी होगी वहाँ समझने का प्रयास करेंगे, बाकी याद करना है तो वो याद ही होना ज़रूरी है, उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो अगली जो क्लास होगी उसमें हम राजस्थान जो भूगोल का स्वरूप है, आप शेयर कर देना, मैं आपसे हकीकत आपको भरोसा दिलाता हूँ कि जो ज्योग्राफी है शानदार तरीके से, मतलब पूरे मैप के अकॉर्डिंग मैंने पीडीएफ बनाई है, और कुछ अपडेट जहाँ चीज़ें समझने की ज़रूरत होगी समझाने की वहाँ मैप से देख लेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। सब्सक्राइब कर देना।